तो finally हम सो वापस आगे कीचडवाली होली खेल के और अगर तुम्हें नहीं पता कि हमने कीचडवाली होली खेले इसका मतलब यह है कि तुम लोग हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते हैं कर लो यार मतलब अच्छा लगेगा हमें फॉलोइंग चाहिए तो finally एक holy break see what I did there वी आर बैक और साथ में आ गया है बड़े मिया छोटी मिया का ट्रेलर जहें इसका टीजर काफी आक्शन पैग था जिसने हमें तो बहुत इंप्रेस किया था वहीं इसका ट्रेलर भी काफी आक्शन पैग नजर आ रहा है जो एक perfect theatrical experience दरूर बन सकता है क्योंकि चैंज की mobile screen में सिर्फ शादी की रीज़ देखी जाती है तो भी राजा व्लोग्स देखता है न? हाँ उसी को देखके तो शादी का mood हुआ तो कब करें? बड़ा कौन है? तो फाइलली बड़े मिया छोटी में एक ट्रेलर आ गया है जहां ट्रेलर में हमें देखने मिल रहा है कि शायद से एक rogue agent या फिर कोई आतंगवादी जिसको बनलादा revenge लेना है इस देश से वो काफी stylish है आतंग तो मचाते रहेंगे मगर style से तो ये villain जिसकी शकल दिखाई नहीं गयी है अभी तक मतलब ये कौन है, क्या है, क्यू है, कब है और किस लिए है, पताएंगे ये तो अभी तक एक राजी है मगर इसने अपने कुछ भाडो वाले मुश्टनों के साथ मिलके चुरा लिया है एक ऐसी technology जो शायद AI को बहुत वाइल्ड बना सकती है वाइल्ड आप लोगों की एक किंती चीज में लेके जा रहा हूं जार ट्रेवर में हमें देखने मिलता है कि इस technology से किसी को भी control किया जा सकता है और हमें भी ये चाहिए, क्योंकि बहुत लोग control करना है अब इस विलन ने आतंक बजा दिया है और हमें देखने को मिल रही है स्वनाक्षी सिना जिसे शायद AI technology से control किया जा रहा है तो अब इन्हें रोकेगा कौन अगर इस psychopath को पकड़ना है तो हमें इससे भी बड़े दो साइकोस की ज़रुत पड़ेगी बड़े मिया चोटे मिया जब फाइनली हमें ट्रेलर में दो आर्मी ओफिसर्स अक्षी कुमार और टाइकर श्रॉब भी देखने मिल रहे है और इन दोनों की आपस में ही जम नहीं रही है तो क्यों लीड करेगा? बिकस आफ दब बेस पर वेल जब विलनी तक हतना आख हो तो अपने डिफिंसेस अटा के साथ में एक काम करना पड़ता है है न राजीब? क्या? वहीं ट्रेलर में हमें साथ में देखने को मिल रहे हैं मूवी की दो फीमेल लीड्स मानुशी चिलर और अलाया एफ जो इस मिशन में इनका साथ देने वाली है क्योंकि इन्हें टेकनोलोजी के बारे में कुछ जादा ही पता है बूमर्स को जादा तो पता रहता है वरना बाकी लोग तो अंकली बन गए यह तो मुझे देखे क्यों बोल रहा है तो सो फार ट्रेलर काफी इंगेजिंग लग रहा है जा मुवी में काफी ट्विस्ट अंट तर्न्स देखने मिल सकते है जैसे की अक्षिप कुमार का AI से कंट्रोल हो जाना और शायद से मैसिब डिस्रक्शन देखने मिल सकता है जो काफी एक्साइटिंग होगा तो डिस्रक्शन को लेकर इतना एक्साइटेड की हुए है मजा आता है जहां मुवी को डाइरेक्ट किया है अली अबाज ने जिन्होंने सुल्तान और टाइगर जिन्दा है जिसी मुवीज बनाई है और ये देखने लाइक होगा कि इस साल अक्शन के डोज में और क्या मिलने वाला है प्लस मुवी एक मास एंटेटेनर है वो साप नजर आ रही है और मुवी रिलीज हो रही है 10 एप्रेल को एद की दिन और इतिहास गवा है ये कि इद के दिन जब भी मास मसाला एंटेटेनर फिल्म से ब्लीज हुई है वो हिट तो रही है तो ये भी देखना काफी इंट्रेस्टिंग होगा मतलब भाई जान इस इद पे नहीं आ रहे लगता है किसी के भाई को सगमा लगाया किसी की जान का एक दूसरे के लिए जान दे भी सकते हैं जहां लास्ट टाइगर श्रॉफ की डिस्टोपियन फिल्म कहां गई किसी को नहीं पता चला पर इस फिल्म से टाइगर श्रॉफ अपना कमबाक कर सकते है और वेल अक्षे कुमार तो खिलाडी है तो दोनों की फ्रेश जोडी स्क्रीन पर देखना काफी जादा इंट्रेस्टिंग तो होगा ही जैसे हमारी जोडी देखना होता है हिंदुस्तान है हम वहीं सो फार मूवी काफी सिनेमाटिक है और वीजुल्स काफी अपीलिंग भी लग रहे है अग साथ में साइफाइ फिक्षिन का डोस भी देखने को मिल सकता है तो सो फार इसका प्रडेक्शन काफी बड़ा देख रहा है मतलब पूजा इंटेटेंटेंटनस ने काफी बड़ा गाम किया है प्रडेक्शन में तो तुम अपना मुझ केसे छुपा रहे हो भी हमें कॉमें सेक्शन में सुरू बताना और रिजल्ट आ गया है तो तो डेफिनिल्टी तुम्हारे रंग उतर गया हुए रिजल्ट अभी कहा आएगा ताइम है भाई नहीं आतो गया, अप्रेल स्टार्ट होने वाला है जिसके 90 अब हो आए ना वो नीचे कमेंट पर बताना फ्लेक्स करना भाई फ्लेक्स करो हम तो कभी नहीं पहुच पहे तुम्हें ही देखके खुश हो जाएंगे तुम लोग हमें हमारे social handles पे भी follow कर सकते हो guys यह रहे हमारे social handles हम मिलते हैं अगली ऐसी वीडियो में तब तक के लिए, okay bye Wakanda forever चल बड़े, खाना खाते है नेरी हाइट छटी तो मुझे बड़ा मोलती है वीडियो देखिना अब वीडियो वीडियो वीडियो